दोस्तों आज की वीडियो में हम सीखने वाले हैं भी जब हम टैली सॉफ्टवेयर में या किसी भी अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर में किसी कंपनी के हम लंबे टाइम से अकाउंटिंग मेंटेन करते आ रहे हैं, यानी कि हमने एक कंपनी क्रिएट करी है किसी कंपनी की फाइनेंशियल ईयर 2015-16 में और अभी तक हम उसी कंपनी को आगे कैरी फॉरवर्ड करते हुए कंटिन्यू हमने 5-6 सालों की अकाउंटिंग एक ही कंपनी में मेंटेन कर ली है। तो दोस्तों हमें उस कंपनी को स्प्लिट करना होता है। स्प्लिट का मतलब उस कंपनी के हमें टुकड़े करने पड़ते हैं जो हमें एक ही कंपनी हमारे लिस्ट ऑफ जो कंपनी होती है उसमें शो होती है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम सारी बातें practically सीखेंगे भी हमें कंपनी को स्प्लिट कब करना चाहिए, हमारी कंपनी को स्प्लिट करने की ज़रूरत है या नहीं है। क्योंकि जो नए अकाउंटेंट होते हैं उनको इतना पता होता है भी कंपनी के डाटा को स्प्लिट करना होता है, लेकिन स्प्लिट कब करना है, आपकी कंपनी को डाटा को स्प्लिट करने की ज़रूरत है या नहीं है, वो उनको नहीं पता होता है। दोस्तों अगर आप एक नए अकाउंटेंट हो, टैली सॉफ्टवेयर के नए यूजर हो, तो आपको इस वीडियो को एंड तक कंप्लीट जरूर देखना चाहिए, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम सारी बातें practically सीखेंगे भी हमें टैली सॉफ्टवेयर में कंपनी के डाटा को स्प्लिट कब करना चाहिए और करना चाहिए तो उसका प्रैक्टिकल तरीका क्या है। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना, दोस्तों के साथ इसे शेयर भी जरूर कर देना, और अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो दोस्तों प्लीज़ अभी कर लेना और साथ में बेल आइकन का बटन प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन पर भी जरूर क्लिक कर लेना, क्योंकि हम इस चैनल पर टैली सॉफ्टवेयर और बिजी अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर की प्रैक्टिकल वीडियो कंटिन्यू अपलोड करते रहते हैं। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है मोहन सुथार और SMART ACCOUNTING RSNR की यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज के वीडियो। तो दोस्तों जो अभी हमारे सामने ये कंपनी ओपन है स्मार्ट एंटरप्राइजेस, सबसे पहले हम इस कंपनी पे जाएंगे और सेलेक्ट कंपनी करेंगे। तो दोस्तों जैसे आप सेलेक्ट कंपनी करोगे तो मेरे पास ये एक कंपनी है और इस कंपनी को मैंने 2015 में क्रिएट किया था और 2015 से और आज तक यानी कि फाइनेंशियल ईयर 2021-22 का भी काम कंटिन्यू एक में ही चल रहा है, यानी कि लगभग 6 सालों का काम है जो एक ही कंपनी में क्रिएट में करके कंटिन्यू हो रहा है। तो दोस्तों हमें इस वक्त यानी कि जब हम किसी कंपनी में हमने 4 या 5 साल से ज़्यादा अगर हम अकाउंटिंग वर्क कर लेते हैं तो हमें उस कंपनी को स्प्लिट करने की ज़रूरत पड़ती है। तो दोस्तों हम इस पर एंटर प्रेस करेंगे और प्रेजेंट टाइम में अभी आपको जो फाइनेंशियल ईयर शो है वो 21-22 का शो हो रहा है, यानी कि 1 अप्रैल 2021 से लेकर 31 मार्च 2022 तक का। लेकिन इसमें जो वर्किंग चल रही है वो फाइनेंशियल ईयर 2/1/2015 से स्टार्ट हो चुकी थी और अभी तक कंटिन्यू चलती आ रही है। तो दोस्तों वैसे हमें जो डाटा रखना चाहिए, हमें ये नहीं कह रहा अभी डाटा को हमें डिलीट करना है, डिलीट नहीं करना, डाटा को बिल्कुल हमें सेफ रखना है, लेकिन हमें इस कंपनी को थोड़ा सा टुकड़ा करके अलग रखेंगे।
आपको दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा, जैसे कि हम अभी 2000 हमारा फाइनेंशियल ईयर है जो 20-21 अभी एंड हुआ है और 21-22 की शुरुआत अभी हुई है, तो हमें ज़्यादा से ज़्यादा ज़रूरत होती है जो फाइनेंशियल ईयर 20-21 की ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि अभी तक उस बुक्स को फाइनल हमें करना है और कुछ एक ऐसे लेजर होते हैं जो अभी फाइनल होने के बाद में वो 21-22 में भी कैरी फॉरवर्ड होएंगे। लेकिन अगर हम बात करें फाइनेंशियल ईयर 2019-20 की, तो हमें उस कंपनी के डाटा में पीछे बैक जाने की ज़रूरत शायद ही पड़े, क्योंकि हमने जो डाटा हमने पीछे कर चुके हैं जीएसटी के दौरान हम कोई सेल परचेज कोई लेजर में किसी टाइप की हम चेंजिंग नहीं कर सकते, तो हमें ज़्यादा से ज़्यादा हम लास्ट के एक ईयर का डाटा हम रख सकते हैं। अगर उससे पहले का जो डाटा है उसको हमें अलग कर देना चाहिए। क्यों कर देना चाहिए? क्योंकि दोस्तों जैसे अभी आप देख रहे हो, जैसे हम सेलेक्ट कंपनी में जाते हैं और सेलेक्ट कर रहे हैं, तो अभी आप यहाँ पर एक देख रहे हो भी एक ही कंपनी है और जिसका कोड है 10004। दोस्तों हमें अलग करने की जरूरत इसलिए पड़ती है बाय चांस इस डेटा के अंदर कोई एरर आ जाती है, ये डेटा हमारा सॉफ्टवेयर में ओपन नहीं होता है, तो हमारे जितने भी हमने 6 सालों की वर्किंग इसमें कर रखी है अकाउंटिंग की, वो सारी की सारी बेकार हो सकती है। लेकिन जबकि हमें 2015 16, 16 17, 17 18 या 18 19, 19 20 तक हमें डाटा की जरूरत नहीं होती है, तो हम सोचें उस कंपनी को हम अलग एक कंपनी इसकी अलग से क्रिएट कर दी जाए, तो हमें ईयर सेपरेट कर लेना चाहिए। अब ये नहीं है भी हमारी फाइनेंशियल ईयर एक ही साल हुआ है और आगे वाले साल को, जैसे कि फाइनेंशियल ईयर 2020-21 में आपने वर्किंग शुरू करी है और अभी 21-22 शुरू हो चुके हैं, तो आप 21-22 को अलग कर दो। ऐसा नहीं करना है, आपको 2 सालों का डाटा एक साथ रखना है, उससे पहले का डाटा आपको अलग करते जाना है। तो जैसा कि मेरे पास ये एक ही डाटा आ रहा है, तो हम इस कंपनी के डाटा को जो अलग करेंगे। अलग करने के लिए दोस्तों हम क्या करेंगे, टैली सॉफ्टवेयर के इस डाटा के मेन्यू पर जाएंगे, इंटर प्रेस करेंगे तो आपको यहाँ पर स्प्लिट का ऑप्शन आएगा। तो स्प्लिट में आपको दो ऑप्शन देखने को पड़ेंगे, Verify डाटा और स्प्लिट डाटा। दोस्तों Verify का डाटा हो गया, अभी आप Verify कर चेक कर लो भी आपके डाटा में कोई एरर है या नहीं है। तो हम एक बार इसको Verify करेंगे और इंटर प्रेस करेंगे, एक्सेप्ट करेंगे, तो आप देख रहे हो यहाँ पर इस तरीके का मैसेज आ जाएगा भी नो एरर्स फाउंड। अगर आपके कोई भी एरर होगी तो आपको यहाँ पर एरर शो कर देगा। और अब हमें डाटा को स्प्लिट करना है। तो दोस्तों जैसे हम डाटा स्प्लिट पे क्लिक करेंगे तो हमारे से ये पूछेगा भी आपको स्प्लिट करना है वो कब से करना है, यानी कि टुकड़ा कब से करना है, आपकी कंपनी का विभाजित आपने कब से करना है। तो हम चाहते हैं भी हमारी जो कंपनी का विभाजित है वो 1/4/2020 से हो, उससे पहले अलग डाटा हो जाए और 1/4/2020 से आगे का कंटिन्यू डाटा हमारा अलग कंपनी में बना रहे। तो अभी आपको जो स्प्लिट फ्रॉम यहाँ पर जो दिखाई दे रहा है, इसको हम यहाँ से जो अभी आपको 1 अप्रैल 2021 आ रहा है, तो हम इसको 1 अप्रैल 2020 यहाँ से करेंगे, क्योंकि 20-21 का डाटा भी चाहिए और 20-21 से 21-22 तो ऑटोमेटिक आगे चलता रहेगा। एंटर प्रेस करेंगे और एक्सेप्ट करेंगे। तो यहाँ से हमारे से पूछेगा Continue to split company data, तो हमें इसको यस करेंगे। तो अब आप देख रहे हो ये कंपनी स्प्लिट हो रही है। तो इस तरीके से हमारे पास अब ये टुकड़ों में तीन अलग अलग कंपनियां बन के सामने आ जाएगी। यानी कि अब एक तो आपको जो मेन कंपनी है आपकी वो तो आपको शो होएगी जो पहले शो हो रही थी, उसके बाद में आपको 1 अप्रैल 2015 से और दूसरी 1 अप्रैल 2020 से, अब तीन टाइप की आपकी कंपनी ओपन हो चुकी है। अगर अब दोस्तों आप 2020-21 वाले में आपको जो स्टार्टिंग जो वर्किंग करनी है उसी में करोगे तो अब आपको इस कंपनी को ओपन नहीं करना है, ये ध्यान में रखना। ज़्यादातर अकाउंटेंट पुरानी जो कंपनी है उसी में वर्किंग करना शुरू कर देते हैं, जबकि अब आपकी जो रियल कंपनी है वो ये रह गई है 1 अप्रैल 2020 वाली। अब हम जैसे सेलेक्ट कंपनी पर जाएंगे तो आपको तीन कंपनी यहाँ पर डिवाइडेशन हो गई है और इसका ईयर भी आपको सामने देखने को मिलेगा भी। एक तो है वो स्टार्टिंग जो मेन कंपनी थी जिसका कोड था 10004 का, वो 1 अप्रैल 2015 से लेकर 31 मार्च 2022 तक, यानी कि ये मेन कंपनी है। और उसके बाद में जो 140 का जो कोड बना है इसका 1 अप्रैल 15 से लेकर 31 मार्च 2020 तक, यानी कि ये फाइनेंशियल ईयर 2019-20 तक का डाटा आपका अलग हो गया है। यानी कि इसमें 15 16 17 15 16 16 17 17 18 18 19 और 19 20, यानी कि 5 सालों का जो डाटा आपका वो अलग हो चुका है। और उसके बाद में 1 अप्रैल 20 से लेके और 31 मार्च 22 तक, यानी कि ये 2 ईयर का डाटा आपका इस कंपनी के कोड में हो जाएगा। तो दोस्तों अब आपको इन फ्यूचर के लिए इस कोड को ओपन नहीं करना है, ये आपको विशेष ध्यान रखना है अगर आपने स्प्लिट कर लिया है तो, क्योंकि अब वर्किंग आपको इस कंपनी में ही रखनी है 1 अप्रैल 2020 वाली में। एंटर प्रेस करेंगे और अब जो वर्किंग हमें करनी है वो सारी इसी वर्किंग में रहेगी। अब दोस्तों हमें इसका बेनिफिट अब ये मिलेगा भी अगर किसी कारण अगर कोई एरर आ जाती है हमारी टेली सॉफ्टवेयर में, कोई वायरस की वजह से या कुछ भी वजह हो सकती है, तो हो सकता है आपकी जो प्रेजेंट टाइम में वर्किंग जिस कोड में आप कर रहे हो इसी कोड में ही आपको प्रॉब्लम होएगी। आपके जो पुराने जो डाटा है 1004 का कोड और 14 0 का जो कोड है वो डाटा आपका बिल्कुल सेफ रहेगा। अदरवाइज आप एक ही कंपनी को कंटिन्यूटी करते रहोगे और उसी डाटा के अंदर अगर वायरस कोई आ गया या कोई डाटा आपका करप्ट हो जाता है तो आपके जितने भी फाइनेंशियल ईयर में आपने वर्किंग कर रखी है वो सारा का सारा आपका बेकार हो सकता है। तो दोस्तों इसलिए आपको लास्ट एक ईयर का ही आपको डाटा अपने साथ में लेके चलना है। जैसा कि अभी फाइनेंशियल ईयर 21-22 चल रहा है तो आपको ओनली 20-21 का डाटा आपके साथ रखना है। अब जैसे ही 2031 मार्च 2022 एंड हो जाएगा और सेशन 22-23 शुरुआत हो जाएगा तो आपको जो फाइनेंशियल ईयर 20-21 है उसको अलग कर देना है। आपको 21-22 और 22-23 का डाटा साथ में लेके चलना है। तो दोस्तों इस तरीके से हम हमारे टेली सॉफ्टवेयर में डाटा को स्प्लिट कर सकते हैं। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो, वीडियो नॉलेजेबल लगी हो, वीडियो से कुछ सीखने को मिला हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कर देना और अभी तक आपने इस चैनल को दोस्तों सब्सक्राइब नहीं किया तो वो भी जरूर कर लेना। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ।